The Fisher and the Hidden Unicorn, A Tale of Oceanic Magic. एक बार की बात है, हरी भरी पहाड़ियों और समुद्र के अनंत विस्तार के बीच बसे एक छोटे से तटीय गांव में फिन नाम का एक विनम्र मछुआरा रहता था। नमक से सनी त्वचा और झुलसे हाथों के साथ फिन ने अपना पूरा जीवन समुद्र की गहराई में जाल डालने में बिताया था, इस उम्मीद में कि वह अपने परिवार को खिलाने और मामूली जीवन जीने के लिए पर्याप्त मछलियां पकड़ सके। सादा जीवन जीने के बावजूद फिन अपने दयालु हृदय और अटूट आशावाद के लिए पूरे गांव में जाने जाते थे। उनका मानना था कि समुद्र में कई रहस्य और कहानियां हैं जो उन लोगों द्वारा खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं जो क्षितिज से परे उद्यम करने का साहस करते हैं। एक ठंडी धुंध भरी सुबह, जब सूरज की पहली किरणों ने आकाश को गुलाबी और नारंगी रंग से रंग दिया, फिन अपनी छोटी लकड़ी की नाव पर निकल पड़ा, जो दिन की मछली पकड़ने के लिए उत्सुक था। समुद्र शांत था, उसकी सतह दर्पण की तरह ऊपर के आकाश को प्रतिबिंबित कर रही थी। फिन ने पानी में अपना जाल डाला और नीचे छुपे रहस्यों पर चुपचाप विचार करते हुए इंतजार किया। जैसे ही दिन पहना जाता था, फिनन ने पानी में एक अजीब सी तुतलाहट देखी। सबसे पहले वह इसे प्रकाश की एक चाल के रूप में खारिज कर दिया, लेकिन जैसे ही वह देख रहा था, उसने महसूस किया कि कहीं कहीं ज्यादा जादुई बात है, कल्पना भी नहीं कर सकती। एक चमकदार एक श्रृंगी, इसकी गहराई में कान का लेप, उसकी रंगीली मछली के स्कूल के बीच बहुत शालीनतापूर्वक है। फिनर्न अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर सका। एक कोस पौराणिक प्राणी कहा जाता था, फिर भी यह समुद्र के हृदय में उनके सामने एक था, ठीक उसके सामने था। वह एक दूसरे की कृपा से विचलित हो जाती थी। उसकी लंबी सर्पिल सींग एक दूसरे के प्रकाश से चमक रही थी। सांस लेने के बाद फिनन बाहर निकल गया और पानी की सतह को छू गया। अपने आश्चर्य के लिए unicorn ने उनसे संपर्क किया। उसकी आंखें एक गहरी प्राचीन ज्ञान से भरी थी। ऐसा लगता था कि फिनन को कोई खतरा नहीं है, बल्कि यह एक ऐसी भावना थी जो समुद्र के साथ एक गहरा संबंध साझा करती थी। Unicorn ने शब्दों के साथ नहीं, फिएन से बात की, लेकिन एक टेलीपैथीय कनेक्शन के साथ जो भाषा से परे हो गया। इससे पता चलता है कि वह सदियों से सागर के रहस्यों की रक्षा करता रहा है, जो ऊपर से दुनिया से कहीं छिपा हुआ है। ये वही लोग हैं जो ईमान लाने वाले लोगों के दिलों में जादू के लिए इबरत हासिल कर लेते हैं।
इस तरह कि एक दूसरे का नाम न रह गया और यह एक बड़ी उस असाधारण दिन के दौरान फिन और unicorn ने एक अटूट बंधन बना लिया। उन्होंने अपने जीवन, अपने सपनों और समुद्र के प्रति अपने प्रेम की कहानियां साझा की। unicorn ने फिन को विश्वास दिलाया कि उसके पास गांव में समृद्धि लाने, मछुआरों के जालों को उनके सपनों से परे प्रचुर मात्रा में मछलियों से भरने की शक्ति है। कृतज्ञ हृदय से फिन गांव लौट आया। उसकी नाव दिन की मछलियां लदी हुई थी, लेकिन उसने जादुई गेंडा के अस्तित्व को गुप्त रखा, यह जानते हुए कि इसकी उपस्थिति एक पवित्र उपहार थी जिसे संरक्षित किया जाना था। उस दिन के बाद से तटीय गांव फलने फूलने लगा और मछुआरों के जाल हमेशा मछलियों से भरे रहते थे। unicorn की बुद्धिमत्ता से निर्देशित होकर फिन ने समुद्र में जाना जारी रखा और उसने इनाम को अपने साथी ग्रामीणों के साथ साझा किया। हालांकि दुनिया समुद्र की गहराई में छिपे गेंडा से अनजान रही, लेकिन इसके जादू ने उन सभी के जीवन को छू लिया जो समुद्र के चमत्कारों में विश्वास करते थे। विनम्र मछुआरे फिन ने किसी भी रत्न की तुलना में कहीं अधिक कीमती खजाने की खोज की थी, एक जादुई प्राणी के साथ दोस्ती जिसने उसे याद दिलाया कि दुनिया रहस्यों से भरी हुई थी जो खोजे जाने और संजोए जाने की प्रतीक्षा कर रही थी। और इसलिए उनकी कहानी एक फुसफुसाई हुई किंवदंती बन गई, पीढ़ियों के माध्यम से पारित हुई, एक अनुस्मारक की जादू सबसे अप्रत्याशित स्थानों में पाया जा सकता है, यहाँ तक कि समुद्र की गहराई के दिल में भी। कहानी की नीति। कहानी का नैतिक The Fisher and the Hidden Unicorn: A Tale of Oceanic Magic दुनिया में स्थायी जादू और विश्वास, दयालुता और अज्ञात की खोज के महत्व की याद दिलाता है।